Hey guys, this is Rohit Bhakat and welcome back to my channel Mobile Talk तो guys, आज की वीडियो में हम करेंगे Redmi Note 9 Pro की फुली camera review and test और आपको दिखाएंगे 13,999 रुपीज में आपको Redmi कैसा camera provide कर रहा है और वीडियो सुरू करने से पहले मैं बताना चाहूँगा इस model को ओपर, यानि Redmi Note 9 Pro के पर में बहुत सारा वीडियोस बना चुका हो लाइक, gaming test, review and unboxing वीडियोस तो उन सारी वीडियोस का लिंक आपको description पर मिल जाएगा टाइम हो, तो वीडियोस भी चेक आउट कर लेना तो चलिए आचा camera test वीडियो सुरू करते तो कैसी phone की पीछे की तरव आपको मिल जाएगा quiet camera setup, एक square module के अंदर जहापर main camera आपको मिल जाएगा 48MP का और यहापर use किया गया Samsung ZM2 sensor जहापर एक अच्छा खासा आपको photos output मिल जाएगा secondary camera यहापर use किया गया 8MP का for super white angle, third camera यूज किया गया 2MP for depth sensing and fourth camera यूज किया गया 5MP का for macro lens and phone camera आपको मिल जाएगा 16MP का जहापर aperture आपको provide किया गया F2.2 तो चलिए आप देख लेते इस phone की camera interface तो guys देख सकते हो camera interface आपको कुछ each type मिलेगा तो पहले आपको मिल जाएगा slow motion mode तो guys यहापर slow motion mode आप 3 तरह से recording कर सकते हो 120 fps, 240 fps and 960 fps and मैंने बहुत सारा slow motion shorts लिया है आपको last पर दिखाने बाला इसके लावे यहापर मिल जाएगा short videos mode जहापर 15 second का कोई भी music videos बनाना चातो like tik tok जाएगा तो यहापर आप इंस्टैंटली बना सकते हो और आपको यहापर मिल जाएगा videos mode जहाँ आप 4K, 1080p, 30 fps and 1080p, 60 fps and 720p videos यहाँ पर record कर सकते हो यहाँ आप आपको photos mode मिल जाएगा and dedicated आपको 48 में आपको mood यहाँ पर पोबाइट किया जाएगा इसके अलावे यहाँ आपको मिल जाएगा ported mood and ported mood के अलावे आपको यहाँ पर मिल जाएगा panorama mood and pro mood तो guys pro mood काफी अच्छा mood है यहाँ पर आप pro mood पर कोई भी professional अगर pictures क्लिक करना चाते हो and pro mood पर आप यहाँ पर videos भी record कर सकते हो जो कि एक अच्छा कासा features है तो चलिए आप बात कर लेते इस phone से मैंने बहुत सारा shots ले है एक एक करका आपको दिखाते है तो guys अगर आप इस phone से daylight या outdoor shots main camera से लेतो outdoor घर के बाहर जाके तो काफी अच्छा picture quality यहाँ पर आपको पोबाइट किया जाएगा picture के detailing देखा जाए, color quality देखा जाए वो भी आपको काफी अच्छा पोबाइट किया जाएगा जेकना except किये थे Redmi के तरफ से उससे कुछ जाद ही आपको picture quality पोबाइट किया जाएगा बात के थे picture की dynamic range and picture की sharpness तो वो भी overall आपको काफी आच्छा है देखनों मिलेगा and guys यहाँ पर जो dedicated आपको 48 में आप इससे का mood मिलेगा यहाँ पर आप full frame पे photos captures नहीं कर सकते हो आपको frame size रखना करा 4-3 तो 4-3 पे आप high definition photos अगर आप click करना चाते हो तो इस mood को use कर सकते हो and guys normal photos mood and 48 में आप इससे का photos के अंतर देखा जाए तो काफी semi photos मिलेगा just आपको detailing का अंतर मिलेगा otherwise color, sharpness and dynamic range आपको semi provide किया जाएगा इसका पर इस phone में आपको मिल जाएगा AI scene detection mode, HDR plus की supported font and back camera में मिल जाएगा and यहाँ पर एक नया features आपको मिलेगा pro color mood तो guys pro color mood एक बहुत ही अच्छा features है आप normal photos लेते हो and pro color on करके photos लेते हो तो आप दोनों photos का color का अंतर आप देख सकते हो photo का detailing, photo का sharpness, photo का dynamic range same रहेगा बस आपको जो color का अंतर यहाँ पर आपको मिलेगा हम ज्यादातर क्या करते हैं कोई भी photos क्लिक करते हैं अपनी mobile से and कभी social media पे post करते हैं तो उस पर ज्यादा तर effect लगा के post करते हैं तो अगर आप pro mood on करके कोई photos क्लिक करते हो तो उस photo के आप directly social media पे post करते हो तो आपको edit करने का जरूरत नहीं पड़ेगा तो यह काफी अच्छा features लगा मुझे बात करते हैं यहाँ पर zooming के बारे में तो यहाँ पर आपको 10x zooming मिल रहा है लेकिन यह कोई काम का नहीं है यानि अगर आप 10x zooming करके कोई भी photos क्लिक करते हो तो इस photos का quality फुल यह आपको low provide किया जाएगा तो 4x तक आपको अच्छा खासा यहाँ पर picture quality मिलेगा अगर 6x 10x तक आपको एकदम फाल्दू सा picture quality फोबाइट किया जाएगा बात करते हैं यहाँ पर जो secondary camera मिलता है 8 में आपको सरका for super white angle तो यहाँ पर आप up to 190 degree white तक capture कर सकते हो तो यहाँ पर आप sample देख लिजिए यह रहा गाइस normal picture और यह बला रहा गाइस ultra white one करके दोनों picture का आप देख सकते हो अंतर काफी अच्छा white यहाँ पर capture कर रहा है और इस picture के quality देखा जाए दोनों picture का तो दोनों picture का quality ज्यादा तर same है बस color का आपको थोरा different मिलेगा जो ultra white mood on करके मैंने picture click कर चुका हो यहाँ पर ज्यादा थोरा brightness रगड़ा है इसका आप गाइस picture का जो detailing picture का जो quality same ही आपको provide किया जाएगा ज्यादा तर मोबाइल पर क्या होता है गाइस ओभार expose हो जाता है अगर ultra white mood पर आप photos click करते हो तो यहाँ पर ऐसा कुछ आपको नहीं मिलेगा तो ultra white mood पर भी आपको अच्छा खासा photos यहाँ पर provide किया जाएगा बात करते हैं गाइस यहाँ पर जो selfie camera आपको मिलता है 16 में आप एक्सल का तो यहाँ पर 16 में आप एक्सल से आपको भी selfies लेते हो यहाँ पर आप अच्छा खासा photos क्लिक कर सकते हो तो guys यहाँ पर sample देख सकते हो photos का जो quality, color quality, detailing quality काफी अच्छा मिलेगा इसके अलावे skin tone and beauty आपको रहेगा वो भी आपको काफी अच्छा खासा provide किया जाएगा इस phone पर बात करते हैं guys अब portrait shots के बारे में तो यहाँ आपको 2 में आपको इसल का depth sensor मिलेगा तो portrait shots आप देख सकते हो पहले आपको samples देखा देते हैं तो कुछ इस type आपको samples मिलेगा तो samples पर आप देख सकते हो picture का जो quality काफी अच्छा मिलेगा, subject भी आपको काफी अच्छा detailing मिल जाएगा color भी काफी अच्छा मिलेगा, detailing भी काफी अच्छा मिलेगा, सारपनेस भी काफी अच्छा पोबाइट किया जाएगा, Age Detection की बाद क्या जाएगा, वो भी आपको काफी अच्छा खासे है, यहाँपर पॉभाइट किया जाएगा, बस आपको पीक्चर का जो ब्राइटनेस है, थोड़ा यहाँ पर high मिलता है potent shots पे अब बात करते है guys macro lens के बारे में तो guys इस price segment की phone पे जाता तर phone पे आपको 2 megapixel का macro lens मिलता है लेकिन यहाँ पर Redmi Note 9 Pro पे आपको 5 megapixel का macro lens पोवाइट किया जा रहा है तो यहाँ पर आप sample देख सकते हैं मैंने बहुत सारा photos क्लिप कर चुका हो तो guys मैं बताना चाहांगा especially की macro lens यहाँ पर कुछ अच्छा खासा पोवाइट नहीं किया जा रहा है क्यों guys 5 में आपको सबका macro lens आपको मिलता है लेकिन यहाँ पर photos का आप detailing देख सकते हो कुछ अच्छा detailing आपको नहीं मिलेगा otherwise guys picture quality picture का जो color and age detection कापी अच्छा मिलेगा बस आपको detailing का थोड़ा कमी यहाँ पर देखने को मिलेगा अब बात करते हैं night mood के बारे में तो यहाँ आपको dedicated night mood पोभाइट किया जाएगा अगर आप low light पे pictures click करते हो fully low light पे नहीं थोड़ा low light पे अगर आप pictures click करते हो तो कुछ इस type का आपको output मिलेगा तब देख सकते हो मैं मैंने यह photo साम के तरफ में click कर चुगा हो तो काफी अच्छा खासा आपको noise free picture quality मिलेगा यहाँ पर मैं उसी time मैंने एक selfie लिया तो selfie में थोड़ा आपको noise देखने को मिलेगा तो अगर आप back camera से night mood से photos लेते हो तो काफी अच्छा quality आपको noise free photos मिलेगा लेकिन font camera पे आपको थ film 6 पे मिल जाएगा और मैं बताना चाहूंगा Redmi night mood के ओपर और बी अगर improve करें update के बाद तो यह phone और भी बहतर बन सकता है यानि night mood और भी बहतर बन सकता है अब आपको दिखाएंगे videos quality तो guys अब videos quality के बारे में बात करने से पहले मैं बताना चाहूंगा आपको यहाँ पर 4K videos recording and 1080p videos recording and 720p जो videos recording का mood मिलता है तो यहाँ पर आपको videos पर EIS system मिलता है यानि electronics image stabilization अगर आप guys 4K में videos recording करते हो तो यहाँ पर आपको EIS system की support नहीं मिलेगा otherwise guys 1080p, 30p, 60p, 720p पर videos recording करते हो तब आपको EIS का supported मिल जाएगा अगर guys आपको smooth videos recording करना है तो मैं आपको recommend करूंगा आप 4K में मत कीजिए आप 1080p या 720p पर कीजिए तो मैं आपको 4K का samples आपको पहले देखाता हूँ तो आप देख लिजे samples तो guys आप देख सकतो videos Redmi Note 9 Pro mobile की back camera से recording हो रहा है और यह 4K यानि USB quality पर recording हो रहा है without external mic तो यहाँ पर आप videos quality देख सकतो काफी अच्छा मिलेगा और वीडियो quality यहाँ पर मिल जाएगा without mic तो guys यहाँ पर आप देख सकतो 4K videos का quality काफी अच्छा मिलेगा और यहाँ पर जो voice captures का quality है वो भी काफी अच्छा मिलेगा लेकिन guys जो 4K का वीडियो से बहुत ही वीडियो से बहुत ही हील रहा है and otherwise 1080p videos आप देख चुको काफी stable videos यहाँ आपको provide किया जाएगा तो guys यही था कुछ वीडियो से बारे में वात है अब यहाँ पर आपको slow muscle के बारे में बात करते हैं तो यहाँ पर guys मुझे slow motion 240fps पे कुछ खास नहीं लगा and 960fps पे आप slow motion देख सकते हो तो slow motion quality काफी अच्छा है लेकिन जो videos का quality है वो आपको थोड़ा low quality provide किया जाएगा otherwise जो slow motion है वो काफी clarity आपको provide किया जाएगा तो guys time slap mode पे आप अच्छा खासा वीडियो क्याप्चार कर सकते हैं और बहुत stable videos यहां पर capture कर सकते हो तो guys यहीं था एक overall Redmi Note 9 Pro की camera test and camera review अगर guys आपको videos useful लगा अच्छा लगा तो videos को like and share करना नहीं मुलना अगर आपको इस phone के बाड़े में या इस phone की camera के बाड़े में और भी कुछ जानना है या पूछना है तो आप इस video की नीचे जाके comment करके बताना मात बूलना अगर guys आप चाते हो मुझसे बहुत सारा बाते करना तो आप मुझे follow कर शकते हो यहाँ पर मिल जागा मेरा Instagram का ID description पर भी आपको मिल जागा तो जाओ जाके अभी मुझे follow करके DM करो जहाँ पर guys हम करते हैं बहुत सारा बात उसको यहीं पर खतम करते हैं और फिर मिलता है एक नई वीडियो के साथ तब तक लिए गुडबाय जाए हिन बंदे मातर रहे हुआ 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 हुआ